Hello guys, welcome back to my channel. So बात करेंगे हम NIFTY 50 PREDICTION FOR TOMORROW, यानी कि कल ट्यूसडे को मार्केट में क्या हो सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है, आज मार्केट में क्या हुआ, आज हमने कहां पर ट्रेड बनाया और कहां पर आप लोग को टेलीग्राम पर मैंने ट्रेड दिया, सबके बारे में बात करेंगे। साथ में मैं अपने स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा जो हमारे मेंबर्स हैं वो कितना बनाए हैं आज के दिन में। एवरीडे शो करता हूं, तो अगर आप नए हो तो आपको बोलूँगा आप मेरे टेलीग्राम पर आ जाओ, ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। Then आप देखोगे कि क्या मिलता है उसके अंदर आप लोगों को। मैं अभी एग्जाम्पल के तौर पे दिखा दूंगा कि आज हमने कितनी बड़ी ट्रेड बनाई है एंड वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में मैंने टेलीग्राम पर शेयर भी किया है। बात करें ओवरऑल मार्केट की तो आज हम फ्लैट ओपन हुए, जैसा कि आप देख सकते हो ये 15 मिनट का चार्ट है। Then हमने क्या किया, हम मार्केट को थोड़ा कोशिश के ऊपर जाने की, एक सपोर्ट लेने के बाद 19,700 के आसपास हमने सपोर्ट लिया, लेकिन हम उसको सस्टेन नहीं कर पाए। अगेन हमने ट्राई किया, अगेन नहीं सस्टेन कर पाए, अगेन हमने ट्राई किया, अगेन नहीं सस्टेन कर पाए। और लास्ट के 30 मिनट में भी हम अच्छा खासा ड्रॉप हुआ। वहाँ पर मैंने आप लोगों को टेलीग्राम के ऊपर ट्रेड दिया था। अब भी जल्दी से हम टेलीग्राम पर देख लेते हैं कि आपको क्या-क्या मिलेगा, कौन से आपको लेवल्स मिलने वाले हैं, क्या आपको बेनिफिट मिलने वाला है। Then उसके बाद हम वापस से अपने कल के प्लान के बारे में डिस्कशन करेंगे कि कल क्या-क्या मार्केट में हो सकता है। सो गाइज, ये अपना the Market Stocker 482 members अपने ग्रुप में। पहले तो मैं आप लोगों को अपने मेंबर्स के प्रॉफिट दिखाऊंगा जो आपको काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव मोटिवेट करेंगे। यहाँ पर देखिए, ये आज का प्रॉफिट है हमारे एक मेंबर का 37 लाख, ठीक है। इसको एक्सक्लूड इसलिए कर देना because ये भाई 1 करोड़ से ऊपर के अमाउंट लगाते हैं तो हर कोई नहीं लगा पाता है। लेकिन इसके अलावा 8,000, 9,000, इसके अलावा 700, 600, 5,000, 1,200, 1,800, 4,300, 9,500, ये नॉर्मल लोग हैं, ठीक है। ये ज़्यादा पैसा नहीं लगाते, 1 2 3 लॉट के ऊपर काम करते हैं, तो वो अपना एवरीडे प्रॉफिट में निकलते हैं। तो ये आज के प्रॉफिट थे और ऐसे आप रोजाना के प्रॉफिट स्क्रीनशॉट देख सकते हो, मैं एवरीडे डाल देता हूँ। अब सबसे पहले मैं बताऊंगा 3 बजे जो हमने ट्रेड दिया था टेलीग्राम के ऊपर। देखो मेंबर्स का ट्रेड आप खुद देख सकते हो कि प्रॉफिट है, तो मेंबर्स को तो मैं ट्रेड दे ही रहा हूँ। 3 बजे हमने एक ट्रेड दिया था, ये देख सकते हो दो बज के तिरपन मिनट पे। यहाँ पर मैंने ये चार्ट शेयर किया था और मैंने बताया था कि 90,700 के अगर नीचे निकलता है तो आप देख सकते हो, यानी कि ट्रेड प्लान कर सकते हो। तो वहां पर जब निकला तो आपको देख सकते हो कि जब 19,700 निकला तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आपको 30 पॉइंट का ट्रेड मिला। आप जाके एक बार चेक कर लेना। मॉर्निंग में भी मैंने 19,750 के ऊपर ट्रेड दिया था अराउंड 9:30 के आसपास, वो भी मैं एक बार आपको प्रूफ के लिए दिखा देता हूँ। वैसे मुझे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, बट बहुत सारे लोगों को डाउट रहते हैं इसलिए दिखाना चाहता हूँ। ओके, सो यहाँ पर देखो मैंने नौ बज के इकतीस मिनट पे लिखा है 19,750 के लेवल्स को देख के रखो। उसके बाद अच्छा खासा ट्रेड बना, मैंने सुबह चार्ट भी शेयर किया था, इसीलिए अभी मैं दिखाऊंगा 9:30 के बाद 750 जब निकला तो कितना टारगेट मिला, वेट करिए।
So guys, ये आ गए अपन पाँच मिनट के चार्ट के ऊपर। अभी मैं दिखाता हूँ कि जब मैंने ट्रेड दिया था तब क्या टाइमिंग था एंड कब वो ट्रेन हमारा ट्रेड हमारा एग्जीक्यूट हुआ। तो अगर हम बात करें तो यहाँ कहीं पे मैंने बता रखा था ट्रेड के लिए, लेकिन ये लेवल्स हमारे 90,050 के थे जो निकले नहीं, और जब निकले हैं तो ये लेवल्स हैं। उसके बाद हमारा जो रेजिस्टेंस एरिया था 19,780, वहाँ तक हमारा मार्केट गया, यानी कि 30 पॉइंट आपको यहाँ मिले, 30 पॉइंट आपको तीन बजे मिले। और बीच में भी मैंने एक ट्रेड दिया था, वो था हमारा इस ट्रेंड लाइन के ऊपर। ये आपको मैंने बताया था कि अगर हम यहाँ से रिजेक्शन लेते हैं, यानी कि 19,780 का लेवल है जो पहला रिजेक्शन लेवल है, उसके बाद ये ट्रेंड लाइन आ रही है यहाँ पे सपोर्ट लेती हुई, तो इसके रिजेक्शन पे आप पुट में बना सकते हो। और आप देख सकते हो मेरी तो उम्मीद थी इस ट्रेड से कि एटलीस्ट हम 750 तक आ जाएंगे तो वापस से 30 पॉइंट यहाँ मिले, 30 यहाँ मिल जाते, लेकिन मार्केट इतनी तेज़ी से गिरा यहाँ पर और आपको कितना 100 पॉइंट दे के गया। अगर कल की वीडियो आप नोटिस करोगे तो मैंने आपको बोला था कि 90,700 के नीचे अगर मार्केट निकलता है तो आप 680 तक का प्लान कर सकते हैं, और हमारे मार्केट ने ऑलमोस्ट 680, 675 के आसपास सपोर्ट लिया। तो यहाँ पे आपके 30 पॉइंट बनते, यहाँ 30 पॉइंट बनते, उसके बाद यहाँ 20 पॉइंट बनते। ये मिनिमम आपका बनना चाहिए था और इवनिंग में 30 पॉइंट यहाँ बनने चाहिए थे, ठीक है, ये मिनिमम है। अगर किसी ने इसको होल्ड किया तो उसको 100 पॉइंट का ट्रेड मिला है, वो भी NIFTY 50 में। तो ये सब आपको कब मिलेगा? जब आप एक्टिव रहेंगे चैनल पे, जब आप इसको ज्वाइन करेंगे। तो जल्दी से जाओ ज्वाइन करो ताकि आपको भी कुछ बेनिफिट मिल पाए। अब बात कर लेते हैं हम कल के लेवल्स के बारे में कि कल कौन से लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखो मार्केट फुल बेयरिश मोड था, मार्केट ने देखो कल ये ये लेवल्स कौन सा है हमारा 19,780, जहाँ से मार्केट रिवर्स लिया। आज भी यहाँ पर कोशिश कितनी किया आप खुद देखो कितना कैंडल्स है ये, 5 10 15 20 25 30, आधे घंटे यहाँ पर ट्राई किया मार्केट निकलने का, लेकिन नहीं निकल पाया। अगेन जब मार्केट ने अच्छा यहाँ पर बाइंग दिखाया तो यहाँ 19,750 से लेके 80 के बीच में कितना ट्राई किया, ये पूरा टाइम मार्केट कंसोलिडेट कंसोलिडेट किया, लेकिन ऊपर के लेवल्स नहीं निकल पाए और वापस से मार्केट नीचे निकल गया। तो भैया अभी मार्केट ऐसे लेवल पर आ गया जहाँ पर कॉल्स में मतलब ट्रेड बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। तो हम बात कर लेते कि कल कौन से लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक बार आप बस कल की वीडियो देख लेना जाके, एंड उसके बाद आज का चार्ट देखना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर आपने सिर्फ वीडियो भी देखी होती ना तो भी आपने पैसा बना लिया होता। तो भाई अब हमारा मार्केट रुका है 19,670, 670 से लेके 680 ये एक रेंज थी जहां मार्केट ने हमारा सपोर्ट लिया मॉर्निंग में और एंडिंग भी यहीं पर किया। ये देखो ये सपोर्ट के साथ अगर किसी को बनाना था तो यहाँ पर भी ट्रेड बनती थी। देखो आपको दिमाग चलाना पड़ेगा तभी आप पैसा बना पाओगे। तो अगर हम कल के दिन ये लेवल्स निकाल देते हैं यानी कि 670 680 वाला, तो आपका पहला टारगेट है 650, दूसरा टारगेट है 600, ठीक है, सीधे क्लियर टारगेट है। बीच में थोड़ा बहुत रुक सकता है कहीं पर लाइक 620 630, लेकिन जो बड़ा आपको टारगेट लेके चलना है वो लेके चलना है कि हमारा मार्केट अगर ये निकालेगा तो हम 600 के आसपास पहुंच जाएंगे। वापस हम थोड़ा सा 15 मिनट का चार्ट लगा लेते हैं तो आपको और बेहतर तरीके से मैं समझा पाऊंगा। तो हमारा 600 का लेवल निकल के आ रहा है सपोर्ट का, then उसके बाद निकल के आ रहा है फाइव 50 से लेके 560 का लेवल, ठीक है। ये हमारे डाउन साइड अगेन लेवल्स बन चुके हैं। मार्केट एक रेंज को फॉलो कर रहा है, वो रेंज थोड़ा मैं आप लोग को बता देता हूँ। ये देख सकते हो इस तरीके से, इस तरीके से ये, ठीक है। तो ये इस तरीके से और नीचे भी जा सकता है। अब इसका रिवर्सल कब आएगा, जब यहाँ कंसोलिडेट करे, ऐसे करके ऊपर चले, और ये वाले जो लेवल्स है ना ऑलमोस्ट 19,800, जब इसके ऊपर हम चलना चालू कर देंगे then उसके बाद हम रिवर्सल सोच सकते हैं कि हाँ मार्केट सपोर्ट ले लिया है, वापस ऊपर चलने को रेडी है, तब तक नहीं, ठीक है। ये पैटर्न को ध्यान में रखना, इस चैनल के साथ मार्केट चल सकता है, पहले भी ऐसे चैनलों में मार्केट चला, अगर आप मेरे चैनल पे हो तो पता होगा। तो 670 के नीचे आपका टारगेट होना चाहिए 650 एंड then आपका टारगेट होना चाहिए 600 और then उसके बाद आपका 550 से लेके 560। डाउन साइड के ये टारगेट आपको क्लियर रहने चाहिए, because ऊपर की तरफ ट्रेड बनाना बहुत मुश्किल है। तो आप मेरे टेलीग्राम पर रहोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, ठीक है। अपसाइड की बात कर लेते हैं, तो अगर हमारा मार्केट 19,700 को निकालता है, यानी कि उसके ऊपर अगर सस्टेन करता है, तो आपको छोटे-छोटे टारगेट लेने का ट्राई करना है, बड़े टारगेट की तरफ मत जाना। अभी भी बता रहा हूँ, बड़े टारगेट की तरफ जाओगे तो आप फंस सकते हो। पुट में हमेशा बड़ा टारगेट बनाने का ट्राई किया करो, आपका जल्दी पैसा बनेगा। अगर आप कॉल में बनाने का ट्राई करोगे तो हो सकता है आपके ज़्यादा स्टॉप लॉसेज हिट हो जाएं। क्यों हो जाएं बता देता हूं मैं आपको। ये देखिए, पुट में प्लान इतना बड़ा, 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 पुट में प्लान इतना बड़ा। अब कॉल में देख लो, यहाँ पर एक बना है, यहाँ पर एक बना है, लेकिन आप बीच में कितनी सारी कैंडल्स हैं जो आपके स्टॉप लॉसेस को हिट कर सकती हैं, वो चीज़ भी ज़रूर देख लेना। तो भैया आप अगर 90,700 के ऊपर हम सस्टेन करते हैं तो पहला टारगेट 720 से 725, then second target 750, then third target 780। अगर हम 780 के ऊपर सस्टेन करते हैं देन आपका 800 एंड 820 से 25, ये आपके लेवल्स रहने वाले, यानी कि हर 15 20 25 पॉइंट पे ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस बनेगा, नीचे की तरफ थोड़ा कम रेजिस्टेंस बनेगा। तो आपको बहुत आराम से ट्रेड लेना है, बहुत सोच समझ के ट्रेड लेना है। एंड मार्केट, ये देखो आपको दिखाता हूँ कि कैसे मार्केट ट्रैप करता है, तो आपको एक झलक मिल जाएगी कैसे मार्केट में आपको फंसना नहीं है, ठीक है। एक सेकंड दो मुझे, यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि मार्केट कर रहा था कंसोलिडेशन 90,750 के आसपास, जो आपको यहाँ पर देखने को मिला इस रेंज में, ठीक है। मार्केट ने 90,760 के लेवल निकाला, मार्केट ऊपर गया, ऑलमोस्ट 80 को टच करके मार्केट ने दिया बड़ा फॉल। ये आप 5 मिनट की कैंडल देख रहे हो, इसको 1 मिनट के चार्ट पे जाके देखना, आपको समझ में आएगा। देखो जब मार्केट ऊपर निकला होगा तो यहाँ पर लोग कॉल में गए होंगे, ठीक है, उनका टारगेट होगा अच्छा अभी तो मार्केट 780 भी निकाल देगा, लेकिन मार्केट रिवर्सल हो गया एंड इनके स्टॉप लॉस खा गया, यानी कि जो कॉल में थे उनका स्टॉप लॉस खा गया। देन मार्केट कहाँ आया, मार्केट आया 19,750 के नीचे, यानी कि ये लेवल के नीचे। अब लोगों को क्या लगा होगा कि अभी ये पुट में जाएगा क्योंकि ऊपर से रिजेक्शन ले लिया है, लेकिन मार्केट ने वापस से ऊपर चला गया, यानी कि जो पहले कॉल में थे उनको एग्जिट कराया, जो वापस पुट में घुसे उनको वापस से कैंडल ऊपर चलेगी तो वापस से एग्जिट कराया, यहाँ पे एग्जिट कराया। देन उसके बाद मार्केट नीचे निकला अच्छे से और उसके बाद कंसोलिडेट करते हुए मार्केट डाउन साइड निकल गया। ऐसे स्टॉप लॉस हंटिंग होती है, ठीक है। ये स्टॉप लॉस हंटिंग थी, प्रॉपर स्टॉप लॉस हंटिंग, जहां मार्केट ने कॉलर्स को भी बाहर निकाला, बायर्स को, सेलर्स को, सबको बाहर निकाल के देन मार्केट नीचे आपका ट्रेड बनाए। लेकिन हमने तो बोला था 90,700 निकलेगा, तब आप ट्रेड लें तो आपको ट्रेड लेनी चाहिए थी और अपना प्रॉफिट बनाना चाहिए था। तो भाई क्लियर रहो, अपने, अपने डायरेक्शन के साथ क्लियर रहो, अपने ट्रेड के साथ क्लियर रहो। अगर थोड़ा भी लॉस होता है तो एकदम से पैनिक में मत आया करो कि अरे नहीं नहीं दो सौ रुपये लॉस हो गया अब तो मुझे निकलना पड़ेगा। नहीं, आपने अगर 400 से 500 रुपये का स्टॉप लॉस लिया है, 8 से 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस लिया तो उसको हिट होने दो, नो प्रॉब्लम। अगर पैसा बनता है तो फिर पैसा बनाने के टाइम पे भी होल्ड करो, डर की वजह से जल्दी मत निकलो। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम को ज्वाइन करना, बिकॉज यहाँ से आपका बहुत पैसा बनने वाला है, मैं लिख के दे सकता हूँ ये चीज़। बाकी आपको जो नॉलेज मिलेगी वो तो इन्फानाइट है। और कमेंट सेक्शन में अगर कुछ पूछना चाहते हो पूछ लो, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। मॉर्निंग में प्री मार्केट रिव्यू करेंगे, देन उसके बाद टेलीग्राम के ऊपर मैं एक्टिव रहता हूं, तो आप लोग वहां पर काफ़ी सारे ट्रेड्स ले पाओगे। Thank you.